हज़रत मुहम्म्म्म्म्म्म्म्म का हज पाट 3 आगे बड़े रवहा एक जगा है बीरे रवहा जिसा कहते हैं आज भी वो जगा मुझूद है हमारा भी बहुत मरतवा सफुर हुआ वहां हुझूदा सलय लेसिऊन वहां तश्रीफ ले गए और वहां एक मजदित थी या कोई जगा थी हुझा वझूदा सलय वहां नमास पड़ी रौप ने फिर्माया मुझसे पहले सत्तर नभीयों ने यहां नमास पड़ी है इतने वरकत वाली वो जगा है वहा हुदु सल्हाइब ठेरे खुब दौाएं मांगी और खुब अल्ला ताला के साथ ने गिरियो जारी की फिर आगे बढ़े आगे जब बढ़े तो आए किस्सा आजिब हुआ यह हुआ कि एक ही उतनी पर हुदु सलाह सलम का और अलदव बकर का सामान था एक हुद बढ़ी बरेशानी बहुत बड़ा काफला है कपड़े और खाना भी उतनी पर खजुर रहे पानी जो भी जरूत की चीज़ थी वह उतनी पर थी और उसकी जिम्मेदार जिम्मेदारी सिस्दीव के अक्पर ने की थी उनके गुलाम को लुप इस उतनी के ओपर मेरा रुजु समयादै सलम्स का सारा सामान और उंद्धनी जिम्मेदारी दिनी है अब पड़ाव डाला जब पड़ाव डाला तो हम काफले थे सब अलग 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 सब और खाना खा रहे हैं और सिद्धिक एक्बत और मेठे हुए हैं सहाबा देखने लेगे कि आपको खामुश मैठे हैं आपका खाना पर पकारा है क्या मसला है तब आपको से बाते हुई कि उपनी को होगी और वो गुलाम जो था वो चुकि उसका कुसर यह निकला कि भी उसने दिया नहीं दिया तो वह वह बचारा शर्मादर इधर उधर भाग रहा था और सिद्धिया वह नाराज हो रहे थे गए एक उपनी में तुने संभाली नहीं हुए हुए है बग्या तफिल कर पूरी करोंगा इंशाल्ला